एक बार एक वैग्यानिक ने एक टिड़े तो पकड़ा और उसे अपनी आवाज पर चलान लगाना सिखाया। वैग्यानिक टिड़े से कहता कूदो टिड़ा उसके आवाज सुनते ही जोर से चलान लगा देता। अब वह वैग्यानिक था तो प्रयोग करना बनता ही था उन्होंने टिड़े की चलान पर प्रयोग किया वैग्यानिक ने उसकी एक टांग तोर दी और फिर बोला कूदो अब टिड़े की चलान की दुरी कम हो गई वैग्यानिक ने उसकी दूसरी टांग तोर दी और फिर बोला कूदो टिड़े की छलान और कम हो गई अब तोड़ी गई उसकी तीसरी टांग फिर छलान की दुरी और कम हो गई एक एक करके बेचारे टिड़े कि सारी टांगे तोर दी गई, अब आखरी टांग तूटने पर जब उससे कहा गया कूदो तो वह हिल भी नहीं पाया अब वैज्ञानिक ने अपना निशकर्ष अपनी डायरी में लिखा, जानते हो उसने क्या लिखा जब टिडडे की एक टांग तोड़ी गई तो वह थोड़ा बहरा हो गया, जब उसकी दूसरी टांग तोड़ी गई तो वो और बहरा हो गया और सारी टांग तूटने के बाद वह बिलकुल बहरा हो गया, अब जोर-जोर से चिलाने का भी उस पर कोई असर नहीं हुआ, वो तो अपनी जगह से हिला तक नहीं छलान लगाना तो दूर की बात थी, इस कहानी को सुनकर सभी को ऐसा ही लग रहा है, ना कि क्या मुर्ख तांग तूटने की बजह से कम होती जा रही थी, ना कि वह बहरा हो गया था, दोस्तों हम सभी जीवन में कई बार ऐसे ही मुर्ख बन जाते हैं, कई बार जीवन में दो घटनाएं, एक साथ ऐसे घटती हैं कि उनका एक दूसरे से कोई संबंध होता ही नहीं, फिर भी ऐसा लगता है कि गहरा संबंध है, कभी कभी दीखता कुछ और है, लेकिन समझ कुछ और आता है, और वास्तव में होता कुछ और है